हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं Amrita Mishra. आज मैं आपके लिए लेके आई हूं पाँच मिनट में झटपट बनने वाली aloo ki sabzi. ये सब्जी हमारी बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आइए फटाफट शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने तीन आलू लिए हैं और ये आलू उबले हुए हैं, बॉयल्ड आलू हैं, और इसे मैंने मीडियम आकार का काट लिया है। और उसके बाद गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, उसमें मैंने डेढ़ चम्मच ऑयल ले लिया है। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच साबुत जीरा, आधा चम्मच राई या सरसों के दाने उसके बाद ऐड करें इसमें, और दो चुटकी मैंने अब इसमें हींग ऐड करनी है। देखिए हींग ऐड कर दिया है और ये तुरंत ही चटक जाता है। तो उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक साबुत लाल मिर्च और थोड़ी सी करी पत्ती, और उसके बाद एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करनी है। आप चाहें तो इस स्टेज पे हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको तीखापन ज़्यादा पसंद हो। और तुरंत ही हम इसमें उबले हुए आलू ऐड कर देंगे। ये मसाले हमारे झटपट भुन जाते हैं क्योंकि इसे डायरेक्ट मैंने ऑयल में ऐड किया है। अब तुरंत ही मैंने नमक भी ऐड कर दिया है इसमें आलू ऐड करने के बाद। तो नमक आपको स्वाद अनुसार ऐड करना होगा। ये देखिए मसालों को आलू में अच्छे से मिक्स करते हुए दो मिनट के लिए हम पका लेंगे, लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे। तो देखिए दो मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे बस दो चम्मच पानी मैंने ऐड किया है, ज़्यादा पानी नहीं ऐड करेंगे कि जिससे मसाले जले नहीं। और उसके बाद फ्लेम लो करके हम इसे दो मिनट के लिए ढक के पकने देंगे कि मसाले अंदर तक चले जाएं। दो मिनट के बाद मैंने ढक्कन हटा दिया है, फिर फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे लास्ट में वन फोर टीस्पून गरम मसाला। तो इसको ऐड कर देंगे हम। और फिर इसको अच्छा चटपटा टेस्ट देने के लिए आधे नींबू का रस ऐड किया है मैंने, इससे बहुत ही चटपटा टेस्ट आएगा। और थोड़ी सी धनिया की पत्ती भी ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास नींबू ना हो तो आप यहाँ पे थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसको मिक्स कर लेंगे, एक मिनट के लिए और पका लेंगे और गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। ये देखिए कैसे पाँच मिनट में हमारी ये aloo ki sabzi बन के रेडी हो जाती है। लास्ट में आप इसे धनिया की पत्ती के साथ गार्निश करें। फटाफट बनने वाली ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना एकदम ना भूलें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। Okay, bye.